Hello everyone, welcome to my channel. Today we are going to discuss uh, another theory. It's called Use and Gratification theory. Uh, इस थ्योरी को U&G के नाम से भी जाना जाता है और ये थ्योरी को डेवलप किया गया था Katz एंड ब्लमर के द्वारा। So let's start. पहले हम देखते हैं ये थ्योरी का मीनिंग। uh, ये थ्योरी हमें ये एक्सप्लेन करती है कि why people use a particular media. जो भी ऑडियंस है या लोग हैं वो क्यों एक पर्टिकुलर मीडिया को यूज़ करते हैं। अब देखिए, मीडिया का मतलब यहाँ पर आपका रेडियो हो सकता है, टेलीविज़न हो सकता है या फिर प्रिंट मीडिया। ये जो वेरियस टाइप्स ऑफ मीडिया हैं, इनको क्यों लोग यूज़ करते हैं, ये थ्योरी हमें एक्सप्लेन करती है। So this theory needs to use them and what gratification they get from, मतलब कि किस तरह से वो, किस तरह की सेटिस्फेक्शन लोगों को मिलती है मीडिया को यूज़ करने से। और जैसे कि मैंने बताया, ये ब्लमर एंड Katz की थ्योरी है जो कि नाइनटीन फोर्टीज़ में डेवलप की गई थी to understand why people choose consume various forms of media. So this theory argues that what people do with media rather than what media does to people. ये थ्योरी हमें ये एक्सप्लेन करती है कि लोग किस तरह यूज़ करते हैं एक मीडिया को, रादर देन मीडिया कैसे अफेक्ट करती है लोगों को। ये थ्योरी ये चीज़ एक्सप्लेन नहीं करती, ये चीज़ एक्सप्लेन करती है। और ये थ्योरी कॉन्ट्राडिक्ट करती है मैजिक बुलेट थ्योरी के, जो कि which states that audience is passive. मतलब जो हमारी मैजिक बुलेट थ्योरी है उसकी एक एजम्पशन है कि जो ऑडियंस है वो पैसिव है, और बट U&G जो थ्योरी है वो ये हमें ये बताती है कि उसमें जो ऑडियंस है ये एक्टिव है, एक्टिव पार्टिसिपेट करती है। और ये theory more centred towards the user और ऑडियंस। नेक्स्ट अब देखते हैं कि U&G जो थ्योरी है इसके कुछ uh, की एजम्पशंस हैं। फर्स्ट है uh, जो ऑडियंस आर एक्टिव मीडिया. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये इसके की एजम्पशन है कि जो ऑडियंस है वो एक्टिव पार्टिसिपेंट्स करती है इसमें, और by selecting preferred content and they consume. Means देखिए, अब जब भी आप किसी प्रोसेस में एक्टिव होते हैं तो आप चीज़ों को अरेंज करते हैं, जो आपको चीज़ अच्छी लगती है उसको आप प्रायोरिटी देते हैं। सो, इसकी एक ये एजम्पशन है कि जो ऑडियंस है वो एक्टिव है। एंड सेकंड जो एजम्पशन है वो ये है कि people are aware of reason why they choose a particular media. मतलब जो यूज़र है उसको ये पता है कि वो पर्टिकुलर मीडिया क्यों यूज़ कर रहा है। सो, ये थी हमारी दो एजम्पशन।
नेक्स्ट है नीड्स एंड ग्रेटिफिकेशन। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये थ्योरी हमें ये एक्सप्लेन करती है कि क्यों लोग जो है एक पर्टिकुलर मीडिया को यूज़ करते हैं। सो ये आप कह सकते हैं ये रीजंस हैं उनके, ये कुछ नीड्स हैं, उन नीड्स को फुलफिल करने के लिए वो मीडिया का इस्तेमाल करते हैं। तो पहले हम one by one in needs को समझते हैं। पहला जो टाइप ऑफ नीड्स है वो है कॉग्निटिव नीड्स। देखिए कॉग्निटिव नीड्स में आपकी वो नीड्स आती हैं जैसे कि आप मीडिया का इस्तेमाल करते हैं in order to gain some knowledge. अगर आपको कोई नॉलेज या इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप मीडिया का यूज़ करते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको ये कॉन्सेप्ट या थ्योरी समझने के लिए आप ये वीडियो देख रहे हो। सो आप कह सकते हो कि आप कॉग्निटिव नीड्स को फुलफिल करने के लिए ये मीडिया या यूट्यूब का इस्तेमाल कर रहे हो। सेकेंड है अफेक्टिव नीड्स। अफेक्टिव नीड्स में आपकी इमोशनल नीड्स आती हैं। अगर आपको in order to feel pleasure, like अगर आप क्रिकेट मैच देख रहे हो तो क्रिकेट मैच देख के आपको प्लेजर मिलता है, या जो भी एंटरटेन एंटरटेनमेंट वाले हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, सो वो एक सेकंड रीज़न हो सकता है मीडिया को यूज़ करने का। और थर्ड है personal integrative needs. Personal integrative needs, देखिए पर्सनल इंटीग्रेटिव नीड्स में हमारी वो नीड्स आती हैं जो कि लाइक सेल्फ सेल्फ एस्टीम और personal satisfaction needs, self respect, self social status. देखिए ये नीड्स में हमारी, जैसे मैं बात करूँ तो सेल्फ एस्टीम आ जाएगी जो कि हमने मैस्लो थ्योरी में भी पढ़ी है, और सोशल स्टेटस। देखिए कई बार हम लोग जो चीज़ करते हैं वो अपना सोशल स्टेटस के लिए करते हैं। मीन्स मान लेते हैं कोई आपका ओ टी टी प्लेटफॉर्म आपने कोई सब्सक्रिप्शन आपके फ्रेंड्स ने ले रखी है, जैसे कि मैं बात करूँ नेटफ्लिक्स की, तो आपके बीच में भी एक ऐसा होगा कि बहुत सारे नेटफ्लिक्स ले रहे हैं या एक इसे ये एक सोशल स्टेटस बन गया है आज के टाइम में कि मेरे पास नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन है। तो आपका भी होगा बिहेवियर ऐसा कि आप भी इसकी सब्सक्रिप्शन लेना चाहोगे। सो जब भी ऐसा होगा तो आप वो सोशल एक स्टेटस को मेंटेन करने के लिए आप एक मीडिया का यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है। देन सोशल इंटीग्रेटिव, देखिए ये तो बहुत ज़्यादा कॉमन है कि आप लोगों से इंटरेक्ट करने के लिए, फैमिली फ्रेंड्स उनसे कनेक्ट करने के लिए आप सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं। जैसे कि इसमें बेस्ट एग्जांपल रहेगा इंस्टाग्राम, जिसे मैं बात करूँ फेसबुक, इन सब का मीडिया का आप इस्तेमाल करते हो ताकि आप लोगों से कनेक्ट कर सकते हैं। देन नेक्स्ट है टेंशन फ्री नीड्स या हम इसे कहें escapism, escape escape in order to escape from particular situation, जिससे कि आप बहुत टेंशन में हो, आपको जस्ट अपने माइंड को डाइवर्ट करना है, सो उस सिचुएशन में भी आप यूट्यूब या कोई एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट प्रोग्राम देखते हो तो उस रीज़न से भी आप एक मीडिया को यूज़ करते हो। सो ये थे हमारी various types of needs. In order to fulfil these needs people prefer और यूज़ अ पर्टिकुलर मीडिया। देखिए अब ये जो थ्योरी हमने पढ़ी इसकी कुछ एजम्पशन भी थी, आ, अब इसकी कुछ लिमिटेशन भी हैं, वो देखते हैं हम कि क्या क्या लिमिटेशन है। देखिए पहला जो लिमिटेशन है ये कहता है कि people are not always aware of their needs, मतलब लोग रैंडमली भी एक मीडिया को यूज़ कर सकते हैं, उनके पास ज़रूरी नहीं है कि उनके पास कोई रीज़न होना चाहिए वो इस मीडिया को यूज़ करने के लिए। सो ये पहली लिमिटेशन है। सेकंड है पावर और इन्फ्लुएंस, कि ये थ्योरी हमें ये बताती है कि जो लोग हैं वो किस तरह का मीडिया, किस वजह से मीडिया को यूज़ करते हैं, लेकिन वो ये नहीं बताता कि जो मीडिया है या टीवी टेलीविज़न है या रेडियो है वो किस तरह से इन्फ्लुएंस करता है लोगों को, कि कोई एडवर्टीज़मेंट आ गई उसने किस किस तरह से इन्फ्लुएंस किया लोगों को, वो चीज़ वो नहीं एक्सप्लेन करती। तो ये भी एक लिमिटेशन हो जाती है। Then how user assure that satisfied by usage of media. Then ये एक लिमिटेशन ये हमें एक्सप्लेन कर रही है कि किस तरह जो यूज़र है ये इंश्योर करेगा कि उसको मीडिया यूज़ करने से ही सेटिस्फेक्शन मिलेगी। अगर अगर आप कोई प्रोग्राम देख रहे हो एंड वो आ, आपको पसंद नहीं आया है, उसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि अच्छी नहीं है, तो आप सेटिस्फाइड नहीं होंगे, या कुछ में और या फिर उसमें जो आप मीडिया यूज़ कर रहे हो उसमें कुछ है ही नहीं, तो आप इंश्योर नहीं कर सकते कि आपको उससे सेटिस्फेक्शन मिलेगी आपको। Then जैसे कि मैंने बताया इस थ्योरी में आपको बताया था कि ये जो थ्योरी है ये ऑडियंस सेंटर्ड है, नॉट मीडिया सेंटर्ड। मतलब इसमें जो मीडिया का जो रोल है वो इतना नहीं एक्सप्लेन किया गया है, जबकि बस ऑडियंस की ही बात की है, यूज़र की ही बात की है, मीडिया की नहीं बात की है। Then जो लास्ट लिमिटेशन है, it focus on the content and media and it neglects to address the issue of what is in people people's minds impact. कि ये थ्योरी हमें ये बताती है कि uh, लोग किस तरह यूज़ करते हैं एक मीडिया को, लेकिन वो ये थ्योरी फेल हो जाती है ये एक्सप्लेन करने में कि वो जो मीडिया आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका आपका माइंड पे क्या या साइकोलॉजी किस तरह से वो अफेक्ट कर रहा है लोगों को, वो भी ये चीज़ नहीं बताती। सो ये भी एक लिमिटेशन है।
सो, uh, ये थी हमारी complete video on use and gratification theory, जिसमें हमने मीनिंग देखा, इसके एजम्पशन देखे, देन नीड्स देखी, देन इसके लिमिटेशंस देखे। So if you like this video, if you like this video please subscribe our channel and हम इसी तरह की थ्योरीज है, मॉडल जो है वो हम अपने चैनल्स पे डिस्कस करते हैं। So thanks for watching.